BJP ने राष्ट्रीय पदाधिकारियों की नई लिस्ट जारी कर दी है और इस लिस्ट में तेरह राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और आठ राष्ट्रीय महामंत्री हैं। नड्डा की टीम में यूपी के कई नेताओं को जगह दी गई है। यूपी से Laxmikant Bajpai, Tariq Mansoor और रेखा वर्मा को राष्ट्रीय उपाध्यक्ष, radhamohan agrawal को राष्ट्रीय महासचिव, राजेश अग्रवाल को कोषाध्यक्ष बनाया गया है। वहीं surendra nagar को राष्ट्रीय सचिव बनाया गया है। uttarakhand से सांसद नरेश बंसल को सह कोषाध्यक्ष बनाया गया है। Arun Singh, कैलाश विजयवर्गीय, दुष्यंत गौतम, सुनील बंसल, तरुण चुग को राष्ट्रीय महामंत्री बनाया गया है।
टीम में उत्तर प्रदेश के कई चेहरों को जगह दी गई है। दरअसल अगर हम बात करें Laxmikant Bajpai की, Laxmikant Bajpai उत्तर प्रदेश में भाजपा के प्रदेश के अध्यक्ष रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ राज्यसभा में Laxmikant Bajpai सांसद हैं, कई बार उत्तर प्रदेश में विधायक रहे हैं। Laxmikant Bajpai को राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया गया है, यानी कि ब्राह्मण चेहरे को तरजीह दी गई है। इसी तरीके से रेखा वर्मा, उनको भी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष एक बार फिर बनाया गया है। रेखा वर्मा धौरहरा से सांसद हैं, ओबीसी हैं, इसके अलावा महिला हैं। जाहिर सी बात है कि संगठन ने जो जाति समीकरण और क्षेत्रीय समीकरण साधने की पूरी कोशिश की है। राधा मोहन दास अग्रवाल राज्यसभा के सांसद हैं, गोरखपुर से आते हैं, इनको भी राष्ट्रीय महामंत्री बनाया गया है। वहीं दूसरी तरफ राजेश अग्रवाल, इनको राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष बनाया गया है।
BJP ने राष्ट्रीय पदाधिकारियों की नई टीम का ऐलान कर दिया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पदाधिकारियों को बधाई दी है और अपने ट्विटर हैंडल पर लिखा, BJP के माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री JP Nadda जी द्वारा आज घोषित सभी केंद्रीय पदाधिकारियों को हृदय से बधाई उन्होंने दी है और लिखा है, आप सभी को नए दायित्व और उज्जवल कार्य के लिए अनंत शुभकामनाएं। यूपी के पूर्व BJP प्रदेश अध्यक्ष Laxmikant Bajpai को BJP का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया गया है। Laxmikant Bajpai ने news18 से खास बातचीत की और उन्होंने कहा कि पीएम मोदी और राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda का वो आभार जताते हैं। साथ ही कहा कि राष्ट्रीय नेतृत्व की उम्मीदों पर खरा उतरने का प्रयास करूंगा।
टीम में जगह मिली है, क्या कहेंगे आप?
मैं माननीय राष्ट्रीय नेतृत्व आदरणीय मोदी जी, आदरणीय अमित शाह जी और आदरणीय श्री नड्डा जी, तीनों का आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने मुझे अपनी टीम में रखकर और एक नए स्वरूप में काम करने का मुझे अवसर प्रदान किया है। मैं, मेरा प्रयास होगा कि मैं राष्ट्रीय नेतृत्व की अपेक्षा पर शत प्रतिशत खरा उतरूं। उसके लिए मुझे जो करना पड़ेगा प्राण से मैं जुटूंगा।
राज्यसभा सांसद राधा मोहन दास अग्रवाल ने राष्ट्रीय महासचिव बनाए गए केंद्रीय नेतृत्व का आभार जताया है। उन्होंने कहा कि ये BJP में ही हो सकता है कि एक छोटे से कार्यकर्ता को बड़ी जिम्मेदारी दे दी जाए। आज केंद्रीय नेतृत्व ने मुझ पर जो भरोसा जताया है उस पर मैं खरा उतरने का प्रयास करूंगा।
संगठन ने मुझको 20 साल विधायक बनाए रखा।
संगठन ने मुझको राज्यसभा का दायित्व दिया। संगठन ने मुझको केरल और लक्षद्वीप का दायित्व दिया। संगठन ने संसद की सारी महत्वपूर्ण कमेटियों में मुझे नामित किया। और आज मेरे लिए अकल्पनीय था कि मुझे आज राष्ट्रीय महामंत्री का दायित्व दिया गया। ये हमारी पार्टी ऐसे ही काम करते हैं। और पार्टी के दो सबसे बड़े अधिकारी एक घंटे मेरे साथ रहे। किसी ने मुझे एक बार भी ये हिंट नहीं दिया कि मुझे ये दायित्व दिया जाने वाला है। आज सुबह मुझे दिल्ली के पत्रकारों से यह सूचना मिली। यही चीज़ है जो भारतीय जनता पार्टी को किसी भी अन्य संगठन से अलग करती है। हमारी पार्टी अपने कार्यकर्ताओं को पहचानती है, उनका मूल्यांकन करती है, उनका सम्मान करती है और उनको काम करने का अवसर देती है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज दिल्ली स्थित प्रगति मैदान के अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी सह सम्मेलन केंद्र परिसर यानी कि आईईसीसी यानी कि भारत मंडपम में अखिल भारतीय शिक्षा समागम का उद्घाटन किया है। पीएम मोदी ने पीएम श्री योजना के तहत स्कूलों के लिए धनराशि की पहली किस्त भी जारी की है। इस अवसर पर पीएम मोदी ने कहा कि भारत मंडपम में पहला कार्यक्रम शिक्षा का हो रहा है, ये बेहद खुशी की बात है। और इस दौरान पीएम मोदी ने कहा कि कुछ लोग भाषा की राजनीति करते हैं, राजनीति करने वालों की दुकान बंद होगी। वहीं एआई टेक्नोलॉजी पर पीएम मोदी ने कहा कि एआई हमारे जीवन का हिस्सा है, पुराने सोच से बाहर निकलना होगा, नए बदलाव के साथ तैयार रहना होगा।
हमारे यहाँ इतनी सारी समृद्ध भाषाएँ होने के बावजूद हमने अपनी भाषाओं को पिछड़ेपन के तौर पर पेश किया। इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या हो सकता है? कोई कितना भी इनोवेटिव माइंड क्यों ना हो, अगर वो अंग्रेजी नहीं बोल सकता था तो उसकी प्रतिभा को जल्दी स्वीकार नहीं किया जाता था। इसका सबसे बड़ा नुकसान हमारे ग्रामीण अंचल के होनहार बच्चों को उठाना पड़ा है। आज आजादी के अमृत काल में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के जरिए देश ने इस हीन भावना को भी पीछे छोड़ने की शुरुआत की है।
और मैं तो यूएन में भी भारत की भाषा बोलता हूं। सुनने वाले को ताली बजाने में देर लगेगी, लगेगी। साथियों, अब सोशल साइंस से लेकर इंजीनियरिंग तक की पढ़ाई भी भारतीय भाषाओं में होगी। युवाओं के पास भाषा का आत्मविश्वास होगा तो उनका हुनर, उनकी प्रतिभा भी खुल करके सामने आएगी। और इसका एक और लाभ देश को होगा। भाषा की राजनीति करके अपनी नफरत की दुकान चलाने वालों का भी शटर डाउन हो जाएगा। कि एआई जैसी टेक्नोलॉजी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जो कल तक साइंस फिक्शन में होती थी, वो अब हमारे जीवन का हिस्सा बन रही है। रोबोटिक्स और ड्रोन टेक्नोलॉजी हमारे दरवाजे पर दस्तक दे चुकी है। इसलिए हमें पुरानी सोच से निकलकर नए दायरों में सोचना होगा।
वहीं अयोध्या के कंपोजिट विद्यालय अंगूरी बाग में भी बच्चों ने पीएम मोदी के भाषण को सुना। हेडमास्टर तहसीन बानो ने मोबाइल पर बच्चों को पीएम मोदी का भाषण सुनवाया। दरअसल पीएम और यहाँ पर एक कार्यक्रम के लिए शहरी क्षेत्र का कंपोजिट विद्यालय अंगूरी बाग चयनित हुआ था और इस दौरान कंपोजिट विद्यालय अंगूरी बाग के विकास के लिए पहली किस्त भी जारी हुई है।
ये कंपोजिट विद्यालय अंगूरी बाग है और यहाँ प्रधानमंत्री जी का आज एक प्रोग्राम लखनऊ दिल्ली में हो रहा है, उसका लाइव टेलीकास्ट दिखाया जा रहा है यहाँ पे। और उसमें हमारा विद्यालय भी जिले नगर क्षेत्र में चयनित हुआ है पीएम श्री के लिए। आज उसी का बजट भी रिलीज किया गया है यहाँ से फर्स्ट किस्त जो इसकी, ये नहीं बताया गया अभी, पहली किस्त वहाँ से जारी हुई है।
तो कौन सा विद्यालय आपका है?
मेरा कंपोजिट विद्यालय अंगूरी बाग, कंपोजिट विद्यालय नगर अंगूरी बाग नगर क्षेत्र अयोध्या।
आप।
भाई हम लोग प्रधानमंत्री की योजना से जुड़े हैं तो खुशी तो होगी, और फिर नगर क्षेत्र का पहला विद्यालय है।
और आगे बढ़ते हैं, खबर देवरिया जिले से है, जहाँ पर श्रीलंका के सड़क परिवहन मंत्री डॉक्टर बंदुला गुणवर्धने अपनी पत्नी के साथ पिपरा बघेल गाँव पहुँचे और यहाँ पर उन्होंने राजेश सिंह दयाल फाउंडेशन की ओर से कराए जा रहे मेडिकल कैंप का उद्घाटन किया। श्रीलंका के मंत्री पहुँचने पर लोगों ने जमकर स्वागत किया। इस मौके पर श्रीलंका के मंत्री ने पीएम मोदी की जमकर तारीफ।
वरिष्ठ पत्रकार और पूर्व राज्यसभा सांसद बलबीर पुंज की किताब नैरेटिव का मायाजाल का दिल्ली में लोकार्पण किया गया। इस किताब का लोकार्पण संघ के सरकार्यवाह दत्तात्रेय होसबोले और केरल के राज्यपाल मोहम्मद आरिफ खान ने किया है।
कैसे नैरेटिव समाज की सोच पर असर डालते हैं? एक देश और समाज में परिवर्तन के लिए विचारों का क्या योगदान होता है? ये सब कुछ एक किताब के ज़रिए बताया गया है। वरिष्ठ पत्रकार और पूर्व राज्यसभा सांसद बलबीर पुंज की किताब नैरेटिव का मायाजाल का विमोचन किया गया। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरकार्यवाह दत्तात्रेय होसबोले और केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान ने किताब का विमोचन किया। इस मौके पर आरिफ मोहम्मद खान ने कहा, विचार से देश और समाज में परिवर्तन आता है।
इसमें कोई चीज तो है कि दुनिया में दूसरी पुरानी संस्कृतियों का आज उन देशों से कोई संबंध नहीं है। हमारी सिर्फ प्राचीन संस्कृति नहीं है बल्कि मृत्युंजय संस्कृति है, मतलब जो जिसमें कंटिन्यूटी है।
अपने देश में
उधर अपने संबोधन में संघ के सरकार्यवाह दत्तात्रेय होसबोले ने कहा कि देश अंग्रेज़ों की गुलामी से तो आज़ाद हो गया, लेकिन मानसिकता से आज़ाद होना अभी बाकी है।
वैचारिक बौद्धिक क्षेत्र में चर्चा और बहस और अंग्रेजी में आप भारत को समझना है तो संस्कृत को समझना चाहिए, लेकिन संस्कृत को समझते नहीं है, संस्कृत अध्ययन नहीं करेंगे, संस्कृत तो मृत भाषा है, तो इसलिए संस्कृत कहना है तो वो तो ब्राह्मणों की भाषा है, संस्कृत तो शोषण किए करने वाली भाषा है। यानी कितने प्रकार के चीजें पिछले सौ डेढ़ सौ साल से, खास करके पिछले पचहत्तर वर्षों में स्वतंत्र भारत के स्वतंत्रता के बुद्धिजीवी लोगों ने दुनिया के सामने परोस दिया। इसलिए संस्कृत को हटाओ, इसलिए संस्कृत का हटाया तो विचार भी हट गया।
वहीं किताब के लेखक बलबीर पुंज ने कहा कि देश की ज़्यादातर समस्याओं की जड़ नैरेटिव के दूषित होने में छिपी है।
तो अगर इस देश को आगे जाना है, विकसित होना है, अगर इस देश को बने रहना है, तो बहुत आवश्यक है कि जो अंग्रेजों ने झूठ और अर्ध सत्य पर आधारित नैरेटिव बनाए थे बनाए थे उनको ध्वस्त किया जाए।
देश की समस्याओं और आज के दौर में नैरेटिव की भूमिका पर प्रकाश डालती इस किताब में मैं कौन हूँ और भारतीयता की असली पहचान को तलाशने की कोशिश की गई है। Bureau report, news 18।